नमस्कार दोस्तों, पिछले दिनों पठान मूवी का गाना क्या रिलीज हुआ, social media पर भूचाल आ गया, क्योंकि गाना आते ही विवादों में घिर गया है और इस गाने पर धार्मिक भावनाओं को आहत करने का आरोप लगाया जा रहा है। इस विवाद में नेता, बॉलीवुड के एक्टर्स, खटारा टैक्सी, एसएसआर के फैंस, हकले खान के फैंस और खुद हकला खान भी शामिल हो चुका है। क्या है ये विवाद और इस विवाद की क्या है सच्चाई, इन सब पर बात करूंगा आज की इस video में। ये video काफ़ी लोगों की उम्मीदों से पूरी तरह से अलग होगी और कुछ लोग मेरी बातों से सहमत भी होंगे और कुछ असहमत भी, लेकिन सच ही बोला जाएगा। पहले बात विवाद की जड़ की। हकला चार साल के बाद पर्दे पर वापसी कर रहा है और भारत की जनता को पागल बनाने का वही पुराना टोटका यूज किया जा रहा है, यानी फुल गंदगी के साथ में गाना बनाया गया है। दीपिका चरसी पादुकोण आज उस लेवल पर पहुंच चुकी है कि उसे डिसेंट और ढंग के रोल ही करने चाहिए, क्योंकि उसे जो चाहिए था दौलत और शोहरत और एक बंदर जैसा पति, वो सब कुछ मिल चुका है। लेकिन एक कहावत है कि मेंढक को आप भले ही सिंहासन पर बिठा दो, छलांग गंदी नाली में ही मारेगा। वही हाल दीपिका जैसी नाचने गाने वाली नचनियों का है। डांस के नाम पर गाने में दीपिका के इतने अश्लील और भद्दे मूव्स हैं कि सनी लियोनी भी गाना देख के दांतों तले उंगली दबा ले। इस फिल्म में दीपिका चरसी के लिए कोई काम बिल्कुल नहीं होगा, मतलब एक्टिंग का कोई स्कोप नहीं होगा। इसका जो रोल है वो नाम मात्र का होगा, लेकिन चार उंगल की ड्रेस पहन के ये अपने आप को हॉट और सेक्सी दिखाना चाहती है। खैर, सॉन्ग में एक जगह दीपिका ने केसरी रंग की बिकनी पहनी है और विवाद उसी पर शुरू हुआ है कि केसरी रंग की बिकनी पहनकर भगवा कलर की बेइज्जती की गई है और भगवा कलर का हिंदू धर्म में एक खास महत्व होता है। इस मुद्दे को सबसे पहले उठाया मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने। इसके बाद ये मामला तूल पकड़ता चला गया और बाद में बीजेपी के ढेर सारे नेताओं ने इस मामले को लाइमलाइट में लाके खड़ा कर दिया। इधर एसएसआर के फैंस तो पहले से ही एक्टिव थे, उन्होंने भी बॉयकॉट पठान का ट्रेंड चलाना शुरू कर दिया। हकले खान के ठुल्लड़ फैंस भी बीच बचाव करने को आ गए और कई एक्टर्स का इस मुद्दे पर बयान आ चुका है। और सबसे बड़ी बात, खुद हकला खान ने जो है इनडायरेक्ट वे में इस मामले में अपना बयान भी दिया है। लेकिन सबसे पहले बात ये कि ये विवाद कितना जायज़ है। केसरी रंग की बिकनी पहनने से धार्मिक भावनाएं आहत बताई जा रही है, लेकिन क्या सच में ऐसा है? मेरी नज़र में बिल्कुल ऐसा नहीं है। केसरी रंग या भगवा कलर की बिकनी में पहले भी सॉन्ग्स या पिक्चर्स कई सारी, कई सारे सीन्स ऐसे हैं जो इतने ही अश्लील, इतने ही बेढंगे और इतने ही भद्दे तरीके से पिक्चराइज हुए हैं। भगवा कलर की बिकनी सिर्फ एक राजनीतिक मुद्दा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
ये फोटो देखिए, ये मनोज तिवारी है, बियर पीते हुए सॉन्ग में भगवा रंग की चादर ओढ़ रखी है और ये जो गाना है ये ड्रिंक के ऊपर है, यानी बियर के ऊपर है। इस दूसरी फोटो में भगवा साड़ी में एक्ट्रेस और ऊपर मनोज तिवारी, जो कि बीजेपी नेता है, हर कोई जानता है। एक ये फोटो है निरहुआ यादव का है, उसकी फिल्म आई थी एक बम बम बोल रहा है काशी। ये इतना गंदा गाना है कि मियाँ खलीफा भी देख ले तो शर्मा जाए। इसमें भी जो है केसरी रंग का कुर्ता है, वैसे कुर्ता है, लेकिन ये गाना आप देखोगे तो पता चलेगा कि इससे अच्छी आप पॉर्न वीडियो देख लेते, उसमें आपको थोड़ी सी डिसेंसी दिख जाएगी, लेकिन इस गाने में बिल्कुल नहीं दिखेगी। ये एक और फोटो है, ये है नवनीत राणा, बीजेपी नेता है ये भी, साधु के कपड़े पहने आदमी के साथ में भगवा रंग के कपड़ों में अश्लील डांस कर रही है। ये टॉयलेट कुमार का फोटो है, बीजेपी नेता है, कटरीना और रवीना के साथ में, और कलर आपको दिख ही रहा है। यानी बिकनी के कलर को मुद्दा बनाना सिर्फ एक राजनीतिक मुद्दा है। जब इन लोगों के गाने और फिल्मों से धार्मिक भावनाएं आहत नहीं हुई तो अब बकरी खान के इसी कलर के जो बिकनी पहनी है उसने, उससे भावनाएं आहत कैसे हो रही हैं? क्या यार, भावना न्यूट्रल नहीं हो सकती क्या तुम? अब बात असली मुद्दे की करता हूं। हम आम लोग हैं, हमें राजनीतिक मुद्दों से मतलब नहीं होना चाहिए। हमें कान घुमा के या पैरों के नीचे से हाथ निकाल के कान पकड़ने की ज़रूरत क्यों है? ये पागलपन क्यों? हकले खान की मूवी का बॉयकॉट करने के लिए एक नहीं, मेरे पास में बहुत सारे कारण हैं, और वो ये कि ये गटरवुड की मूवी है, ये सबसे बड़ा कारण है। हम गटरवुड को पूरी तरह से बॉयकॉट कर चुके हैं, ये सबसे बड़ा रीजन है। घुमा फिरा के बात क्यों करनी है? हकला खान और पूरा बॉलीवुड बॉयकॉट है, मतलब बॉयकॉट ही रहेगा। और यहाँ बिकनी के कलर को ज़बरदस्ती इशू बनाया जा रहा है और ज़बरदस्ती वाले इशू को मैं समर्थन नहीं दूंगा। हकला खान बुढ़ापे में अश्लीलता फैला रहा है, ये बॉयकॉट का सबसे बड़ा कारण है। ये हकला खान देश विरोधी बातें करता है, ये बॉयकॉट का सबसे बड़ा कारण है। इसे अपने देश में लगता है कि मुसलमान सेफ नहीं है, सुरक्षित नहीं है, लेकिन फिर भी ये बॉलीवुड का so called number one actor है, जबकि ये खुद मुसलमान है। सेफ नहीं होते तो ये इतनी दौलत कैसे जोड़ पाया? कैसे ये अपने आप को सुपरस्टार बोलता है एक मुसलमान होकर? अगर मुसलमान सेफ नहीं है तो सुपरस्टार कैसे बना? कैसे इसे इतनी शोहरत मिली? हिंदुओं का देश है तो मुसलमान को इतनी शोहरत कैसे मिल गई अगर मुसलमान सेफ नहीं है? और मुसलमानों के सेफ ना रहने वाला ये जो बयान इसने दिया था, ये 2013 का है, 2013 का। उस समय बीजेपी नहीं थी, कांग्रेस की सरकार थी। यानी इसकी प्रॉब्लम जो है वो बीजेपी से नहीं है, इसकी प्रॉब्लम इस देश के साथ में है। अगर देश में मुसलमान सेफ नहीं है तो कोई भी मुस्लिम देश छोड़कर क्यों नहीं जा रहा? इतनी सारी मुस्लिम कंट्रीज है, कहीं भी जाके रह सकते हैं, सब लोग यहीं पर क्यों रह रहे हैं?
इसका कारण मैं बताता हूँ। इसका कारण यह है कि ज़्यादातर मुसलमानों को पता है अप्स एंड डाउन्स हर देश में आते हैं, हर घर में आते हैं और वो जितने सेफ भारत के अंदर है, जितनी आज़ादी भारत के अंदर उनको मिली हुई है, बाकी कहीं नहीं मिल सकती। हकला खान अगर खुद को सेफ फील नहीं करता है, वो सेफ नहीं है, तो इसे बाकी मुसलमानों का ठेकेदार बनने की जगह खुद किसी दूसरी कंट्री में जाके ठिकाना ढूंढ लेना चाहिए। ये वही हकला खान है जिसे पाकिस्तानी आतंकवादी हाफिज सईद पाकिस्तान में आकर बसने का ऑफर देता है और ये उस बयान पर कुछ नहीं बोलता। क्यों? क्यों ये हाफिज के कहने पर पाकिस्तान नहीं गया? वहां जाकर सेफ्टी मिलती, अच्छे से रहता। वैसे भी इसे जो है भारत से ज़्यादा पाकिस्तान की चिंता रहती है, वहाँ के लोगों की चिंता रहती है, चाहे वो पाकिस्तानी एक्टर्स का बॉलीवुड में काम करने वाला बयान हो या आईपीएल में पाकिस्तानी क्रिकेटरों का खेलने वाला विवाद हो, हर जगह इसे भारत से ज़्यादा पाकिस्तान की चिंता सताती है। हकले को बॉयकॉट करने के लिए बेवजह का बहाना क्यों लेना? भगवा बिकनी से धार्मिक भावनाएं सिर्फ राजनीतिक लोगों की आहत हो रही है या उन लोगों की जो खुलकर बोलने से डरते हैं? हम लोग जो खुलकर बोल सकते हैं वो ऐसे बेवजह के बहाने नहीं ढूंढेंगे। हकले खान को बॉयकॉट करने का एक कारण ये है कि ये जाकिर नाइक जैसे लोगों का खुलेआम समर्थन करता है। वो जाकिर नाइक जो सुअर जैसी शक्ल लेकर सिर्फ जहर उगलने वाले बयान देता है। मैंने चार पांच कारण बताए हैं। क्या ये कारण काफ़ी नहीं है कि बकरे को परमानेंट हज यात्रा पर भेज देना चाहिए? इसके अलावा एक और कारण है कि इसकी फिल्म को देखना मतलब पूरी तरह से मूर्खता है, पैसे की बर्बादी है, समय की बर्बादी है। नेता और अभिनेता ये दो लोग ऐसे होते हैं, दो प्रोफेशन ऐसे होते हैं कि इन्हें अगर काम करना है, अपना करियर बनाए रखना है, तो एक बात दिमाग में बिठा के रखनी होगी, वो ये कि ये भले ही भगवान या अल्लाह को चुनौती दे दे, वो चल जाएगा, झेल लिया जाएगा, लेकिन अगर इन्होंने देश की जनता को चुनौती दी, चैलेंज किया या घमंड दिखाया, तो देश की जनता खूंटा समेत उखाड़ के ऐसी जगह फेंकेगी कि खूंटा तो उखड़ेगा ही उखड़ेगा, दोबारा गाड़ने का मौका भी नहीं मिलेगा। लेकिन इस इकलौते डरे हुए मुसलमान का अभी भी घमंड कम नहीं हो रहा है। इसने ममता बनर्जी के साथ में अभी जो है एक इवेंट किया था, उस इवेंट में कहा कि social media पर नेगेटिविटी फैल रही है, हम पॉजिटिव लोग अभी भी जिंदा हैं, यानी बॉलीवुड को बॉयकॉट करने वाले नेगेटिव लोग हैं और ये हकला बकरी खान पॉजिटिव है। और ये पॉजिटिव हकला अट्ठावन साल की एज में देश के युवाओं के सामने फिल्म के नाम पर सेमी पॉर्न मूवी दिखा रहा है, अश्लीलता फैला रहा है, नशेबाजी सिखा रहा है, शराब पीकर पब्लिक में नाटक करना सिखा रहा है। बॉलीवुड बॉयकॉट किसी राजनीतिक पार्टी का ट्रेंड नहीं है, ये इस देश के ज़्यादातर युवाओं का एक अभियान है, एक क्रांति है इस बॉलीवुड की गंदगी को जड़ से साफ करने के लिए। ये वही हकला खान है ना जिसने एक अवार्ड शो के दौरान शाहिद कमीना कपूर के साथ में मिलकर सुशांत सिंह राजपूत का मजाक बनाया था।
ये है असली कारण इसकी फिल्म को पूरी तरह से बॉयकॉट करने का। क्या ये कारण कम है? मैं दावे से कह रहा हूं कि ज़्यादातर इसकी ये जो दो तीन फिल्में आ रही हैं आने वाले एक दो साल में, लाल सिंह चड्ढा की तरह अगर फ्लॉप होती हैं तो ये भी छुटके खान की तरह लंबी छुट्टियों पर चला जाएगा। और ऐसे देश के गद्दारों को लंबी छुट्टी पर भेजना हमारा काम है, आपका काम है, बिना ये देखे कि ये गटरवुड का भांड खान है, कुमार है या कोई और है। पठान के घमंड को तोड़ना हमारा काम है और इन्हें इनकी औकात तभी पता चलेगी जब इसकी फिल्में लगातार फ्लॉप होंगी। मैंने जो कारण बताए हैं क्या वो कारण काफ़ी नहीं है, या इसके अलावा आपके पास कोई कारण हो तो वो comment करना। अभी इस video में इतना ही, जल्दी मिलता हूँ अगली video में, क्योंकि ये video यहाँ पर अधूरी है, इसी video को कल कंटिन्यू करूँगा। जय हिंद, जय राम जी की।